गेहूं पर घट सकता है नारियल का उत्पादन। जी हां, दरअसल सिंधुदुर्ग जिले में नारियल के उत्पादन घटने की खबरें आ रही हैं। लंबे समय तक बारिश और जुलाई में भारी बारिश और सफ़ेद मक्खी और काली सड़न सहित विभिन्न कीटों के संक्रमण के कारण इस साल महाराष्ट्र में सिंधुदुर्ग जिले में नारियल का उत्पादन 40 फीसदी कम हो गया है। इसलिए उत्पादकों में चिंता का माहौल है, क्योंकि आम, काजू, सुपारी के बाद सुरक्षित माने जाने वाली नारियल की फसल भी बदलते पर्यावरण का शिकार हो रही है। महाराष्ट्र में सबसे अधिक नारियल की खेती सिंधुदुर्ग जिले में की जाती है। राज्य में तैंतीस हजार हेक्टेयर में नारियल की खेती होती है, जिसमें से अठारह हजार हेक्टेयर में खेती सिर्फ सिंधुदुर्ग जिले में होती है। हालांकि नारियल का उत्पादन जिले के सभी हिस्सों में होता है। वेंगुर्ला, कुड़ाल, सावंतवाड़ी, मालवन तालुका में बड़ी मात्रा में खेती की जाती है, लेकिन पौष्टिक वातावरण और कीटों और बीमारियों के न्यूनतम प्रकोप के कारण पिछले कुछ सालों से जिले में नारियल फसलों की खेती में बढ़ोतरी हुई थी। लेकिन वहीं नारियल की फसल अब बदलते पर्यावरण का शिकार हो गई है। पिछले साल 6-7 जून को सिंधुदुर्ग में प्रवेश करने वाला मानसून 12 जून को नाम मात्र के लिए प्रवेश किया था, लेकिन 23 जून को एक्टिव हो गया। वहीं जिले में अप्रैल मई में नारियल के पेड़ों को पर्याप्त पानी नहीं मिल पाया। दूसरी ओर मानसून लंबा चला, जबकि जुलाई में 50 फीसदी बारिश हुई। इससे नारियल की फसल पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। अप्रैल से जुलाई के अंत तक नारियल के फूलों का उत्पादन आधा रह जाता है। किसानों का कहना है कि इस दौरान भारी मात्रा में फलों का नुकसान हुआ है। वहीं इस दौरान नारियल के पेड़ों का आकार भी घटा है। इसके अलावा नारियल पर सफ़ेद मक्खी और हैजा का प्रकोप बढ़ गया है। इसीलिए बदलते मौसम से सुरक्षित माने जाने वाली नारियल की फसल भी अब खतरे में पड़ गई है। नारियल किसानों को झटका लगा है, क्योंकि उत्पादन का आधा हिस्सा ही देखने को मिला है। Bureau report, market times TV.